Hello students, welcome back to my channel. हम लोग आपकी वर्कशीट नंबर छः करने वाले हैं, आपकी जो वर्कशीट है विज्ञान की, ठीक है। और क्लास आपकी कौन सी रहने वाली है, Class 8। English मीडियम में अपलोड कर दी गई है, तो जो बच्चा इंग्लिश मीडियम में देखना चाहता है वो वीडियो को देख सकता है, ये हिंदी मीडियम की है, ठीक है बच्चों, ठीक है। इंग्लिश मीडियम वाली आप कंप्लीट करें, वर्कशीट का नंबर आपका छः है, ठीक है। तो सभी बच्चे अपनी नोटबुक निकालेंगे विज्ञान की, जिससे आप लोग hand to hand worksheet complete कर सकें, ठीक है। मेरा वर्कशीट कराने का तरीका थोड़ा अलग है, जो पुराने बच्चे हैं वो जानते हैं, ठीक है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखो, गेम के बारे में मैंने आप लोगों को बताया था कि मैंने क्वेश्चन पूछना स्टार्ट कर दिया है, जिसमें मैं आप लोगों से क्वेश्चन पूछूंगा और जो भी स्टूडेंट आंसर देगा उसके घर पे गिफ्ट सेंड किया जाएगा। और मैंने आपको गिफ्ट का चार्ट भी दिया था, ठीक है। जिस स्टूडेंट को नहीं पता मैं दोबारा से एक बार गिफ्ट का चार्ट बता दूंगा। बाकी फ़िलहाल के लिए सभी बच्चे इतना करेंगे सिर्फ कि आप लोगों को क्या करना है, सारी वीडियो पूरी पूरी देखनी है, ठीक है। मतलब जो आपकी सारी वर्कशीट जितने भी आती हैं डेली Class 8 के स्टूडेंट की, आप सारी वर्कशीट देखिए पूरी पूरी, तो आपको डेफिनेटली वो क्वेश्चन मिलेगा कि मैंने कौन सा क्वेश्चन पूछता हूँ, ठीक है बच्चों। काफ़ी बच्चों ने उसका आंसर भी दे दिया है, लेकिन सेलेक्ट वही होगा जो वीडियो को पूरी देखेगा और अपने दस फ्रेंड के साथ शेयर करेगा। उसका मैं चार्ट एक बार और दिखा दूंगा इस वीडियो में। फिलहाल के लिए हम लोग वर्कशीट करते हैं, ठीक है। सभी बच्चे नोटबुक निकालेंगे, विषय लिखेंगे अपना विज्ञान, ठीक है। आप लोग कक्षा लिखेंगे अपनी एट्थ, ठीक है। अपना नाम डालेंगे, फिर वर्कशीट का नंबर डालेंगे, फिर आप अपने क्लास टीचर का नाम लिखेंगे, फिर डेट डालेंगे, ठीक है। फिर आप लोग थोड़ी देर के लिए अपना नोटबुक और पेन साइड में रख देंगे, जिससे मैं आपको ये वर्कशीट करा सकूं, ठीक है बच्चों। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें दिया गया, हम जानते हैं कि सूक्ष्मजीव एकाकोशीय हो सकते हैं, जैसे कि जीवाणु, कुछ शैवाल और प्रोटोजोआ, अथवा बहुकोशिक जैसे शैवाल एवं कवक, ठीक है। तो इसमें क्या एक कोशिकीय मतलब यूनिसेलुलर हो सकते हैं। इसमें सूक्ष्मजीव कहाँ रहते हैं, ठीक है। और आपका बहुकोशीय कौन से हो गए, आपका शैवाल हो गया, ठीक है। एक कोशीय, बहुकोशीय मतलब बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बना हुआ, एक कोशिका मतलब एक कोशिका से मिलकर बना हुआ, ठीक है। तो इसमें देखा सूक्ष्मजीव कहाँ रहते हैं, ये सभी प्रकार के वातावरण में जीवित रहते हैं, जिससे बर्फीली ठंडी वायु से लेकर गर्म झरनों, रेगिस्तान से लेकर, ठीक है। इसमें भी ये बताया गया है कि हर मतलब कोई भी आपका सीजन चल रहा हो, हर सीजन में मतलब ग्रो कर सकते हैं और जीवित रह सकते हैं। ये मनुष्यों सहित जानवरों के शरीर के अंदर भी पाए जाते हैं। देखो ये क्या बेनिफिशियल होते हैं हमारे शरीर के अंदर, माइक्रोऑर्गेनिज्म होते हैं, ठीक है। तो वो क्या है, बेनिफिशियल होते हैं हमारे लिए सूक्ष्म जीव जो होते हैं, ठीक है। कुछ सूक्ष्म जीव अन्य जीवों पर आश्रित होते हैं, जबकि अन्य स्वतंत्र रूप से मौजूद होते हैं, ठीक है। अमीबा जैसे सूक्ष्म जीव, देखो अमीबा क्या है, हमेशा अकेले रहता है, लेकिन जबकि कवक और बैक्टीरिया क्या क्या समूह में रहते हैं, गुच्छा बना के, ठीक है बच्चों, यही बताया गया। और देखो ये बताया गया कि कहाँ कहाँ होते हैं, गर्म झरने में हो सकते हैं, रेगिस्तान में भी होते हैं, बर्फीली जलवायु और मिट्टी में भी होते हैं, ठीक है। इसका नीचे बताया गया, इसका अर्थ है कि सूक्ष्म जीव पृथ्वी पर हमारे चारों ओर हर जगह पाए जाते हैं।
ठीक है, हर जगह पाए जाते हैं। और इसमें सूक्ष्म जीवों का महत्व क्या है ये बताना है, ठीक है, मतलब बताया गया है इसमें सूक्ष्म जीवों का उपयोग विभिन्न कार्यों के लिए किया जाता है। इनका उपयोग दही, ब्रेड, अल्कोहल और केक बनाने में किया जाता है, ठीक है, एक पॉइंट ये हो गया। फिर इसका बताया इनका उपयोग पर्यावरण की सफाई में भी किया जाता है बच्चों, ठीक है, जैसे जैसे वे जैविक कचरे, सब्जियों के छिलके, जानवरों के अवशेष, मल आदि को विघटित करते हैं और पृथ्वी को स्वस्थ रखते हैं, ठीक है बच्चों। अब इसमें कहा गया कुछ बैक्टीरिया और कवक का उपयोग दवाओं को बनाने में भी किया जाता है, ठीक है। कृषि में भी इनका उपयोग किया जाता है नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए, जिससे कि आपका उर्वरता बढ़ बढ़ाने के लिए, ठीक है, मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाया जाता है नाइट्रोजन फिक्सेशन करके, ठीक है। अब देखो एक तो बेकरी में यूज करने का बताया, दवाइयों में, नाइट्रोजन स्थिर में, ठीक है, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें इनका यूज किया जाता है। अभी इसमें सिर्फ तीन बताई हैं, ठीक है बच्चों। तो ये थी आपकी छोटी सी वर्कशीट, एकदम आसान सी, ठीक है। अब सभी बच्चे अपनी नोटबुक और पेन हाथ में लेंगे, जिससे मैं आपको इसका क्वेश्चन आंसर पूरे प्रॉपर तरीके से करा सकूं, ठीक है बच्चों। तो सभी बच्चे क्वेश्चन नंबर एक नोट डाउन करेंगे अपनी नोटबुक में, ठीक है। आप लोग उतारेंगे क्वेश्चन नंबर एक, मैं इसका आपको आंसर लिखवाऊंगा। एक कोशिक एक बहुकोशिक जीवों के कुछ उदाहरण लिखिए, ठीक है बच्चों, दोनों के उदाहरण लिखने हैं। तो सभी बच्चे पहले क्वेश्चन नोट डाउन करेंगे ताकि मैं आपको इसका आंसर लिखवा सकूं। फटाफट बच्चों क्वेश्चन नोट डाउन कीजिए। चलिए मैं इसका आपको आंसर लिखवाता हूँ, ठीक है। आंसर नंबर, उत्तर नंबर एक, देखो हम लिखेंगे सबसे पहले एक कोशिक, एक कोशिक, ठीक है बच्चों, एक कोशिक और बहुकोशिक। सबसे पहले एक कोशिक का हम उदाहरण देंगे, ठीक है। आप क्या लिख सकते हैं इसमें, जीवाणु, कुछ कुछ शैवाल भी होते हैं जो एक कोशिक होते हैं, ठीक है, कुछ शैवाल, ठीक है बच्चों। और आप और एक और लिख सकते हैं इसमें प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ, ठीक है। अब आते हैं बहुकोशिक।
ठीक है, बहुकोशिक में आप लोग एग्जाम्पल लिख सकते हैं। एक तो आपका आ जाएगा शैवाल और कवक, ठीक है, एक तो आपका कवक हो गया, ठीक है, जंतु भी हो जाएगा, ठीक है, जंतु लिख सकते हैं आप, जंतु बहुकोशिक होते हैं, ठीक है, और आपका क्या हो गया, कुछ शैवाल, ठीक है, कुछ शैवाल ऐसे होते हैं जो आपके बहुकोशिक होते हैं और कुछ आपके एक कोशिक होते हैं, ठीक ठीक है। आंसर उत्तर नंबर एक आपका कंप्लीट हो गया। उत्तर नंबर दो हम लोग करेंगे। अभी बच्चे पहले क्वेश्चन नंबर टू उतारेंगे, ठीक है, प्रश्न नंबर टू उतारिए। इसमें पूछा गया सूक्ष्म जीव कहाँ पाए जाते हैं, ठीक है, हाँ, तो हम लिखेंगे सूक्ष्म जीव सभी प्रकार के वातावरण में पाए जा सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये हर जगह जिंदा रहते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल लिख देंगे कुछ, जैसे बर्फीली ठंडी बर्फीली ठंडी जलवायु से लेकर से लेकर गर्म झरनों और रेगिस्तान, गर्म झरनों और रेगिस्तान, रेगिस्तान से लेकर दलदली भूमि तक, से लेकर दलदली, ठीक है, दलदली, ठीक है, दलदली भूमि होती है, दलदली भूमि तक, ठीक है। ये आपका उत्तर नंबर टू कंप्लीट हो गया। देखो बच्चों ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस से लिखा जाता है, इसलिए इसमें थोड़ी राइटिंग थोड़ी इधर उधर आती है, ठीक है। तो आप लोगों को होपफुली समझ आ रही होगी अच्छी से। अगर किसी बच्चे को ना समझ आए, बाई चांस आपको कोई वर्ड नहीं समझ आ रहा, तो आप लोग मुझसे बोल दीजिए कि उत्तर नंबर ये है, मैं उसका तुरंत आपको कमेंट में रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है, पूरा उत्तर लिख के। जैसे उत्तर नंबर टू है, ठीक है, आपको कोई दिक्कत हो रही है तो आप बता दीजिए, मैं तुरंत आपको उसमें कमेंट में रिप्लाई कर दूंगा पूरा लिख कर, जिससे आप लोग वहाँ से नोट डाउन कर लेंगे, ठीक है बच्चों। उत्तर नंबर चार पे आते हैं, तीन पे। प्रश्न नंबर तीन नोट डाउन करेंगे। हमारे दैनिक जीवन में सूक्ष्म जीवों के तीन उपयोग के उदाहरण लिखिए, ठीक है, सिर्फ तीन उदाहरण लिखने हैं, तो आप लोग लिखेंगे। उत्तर नंबर तीन, सूक्ष्म जीव का उपयोग का उपयोग दैनिक दिनों में किया जाता है, जैसे दही, ठीक है, दही बनने में, ब्रेड, ठीक है, ब्रेड बनने के लिए यूज होता है, और अल्कोहल, अल्कोहल, ठीक है, अल्कोहल और केक, और केक, ठीक है। उत्तर नंबर तीन ये आपका कंप्लीट होता है, ठीक है बच्चों। तो मैं आपको उस गेम के बारे में बता देता हूँ एक बार, ठीक है, ठीक है, देख सकते हैं आप लोग, ये प्राइस है आपके earphone, N ninety five mask, wallet और वायरलेस हेडफोन और स्मार्ट वॉच, ये आपके प्राइस रहने वाले हैं, ठीक है। मैंने क्वेश्चन पूछना स्टार्ट कर दिया, जैसे मैंने बताया था सभी बच्चों को कि आप लिंक से डिस्क्रिप्शन में।
लिंक दिया हुआ है, उससे Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हैं। जो बच्चा वीडियो को पूरी देखेगा वो डेफिनेटली गिफ्ट्स को जीत सकता है। आपको आंसर दोनों जगह देना है, कमेंट में भी, टेलीग्राम पे भी, और वीडियो को अपने दस फ्रेंड के साथ शेयर करना है, ठीक है। सिलेक्टेड स्टूडेंट का नाम Telegram Channel पे अनाउंस किया जाएगा, ठीक है, और सिलेक्टेड स्टूडेंट एक हफ्ते के अंदर उसके घर पे गिफ्ट सेंड कर दिया जाएगा, ठीक है। सबसे ज़्यादा गिफ्ट मतलब गिफ्ट वही जीत सकता है जो डेली वर्कशीट मेरे चैनल से कर रहा है, वीडियो को शुरू से लेके एंड तक पूरी देखता है, ठीक है, और अपने दस फ्रेंड के साथ शेयर करता है, ठीक है, तो वही स्टूडेंट गिफ्ट जीत सकता है, ठीक है बच्चों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye, be safe, stay healthy, जय हिंद, जय भारत।